पहला सवाल है दोस्तों, आठ पे घाते दो बटा तीन का मान कितना होगा, कैसे लगाएंगे दोस्तों, ध्यान समझिएगा। सबसे पहले दोस्तों हम आठ का अभाज्य गुणनखंड कर लेते हैं। तो आठ को दोस्तों क्या लिख सकते हैं, दो पे घाते तीन लिख सकते हैं। और ऊपर दिया है कितना दोस्तों, दो बटा तीन दिया है। अब क्या करेंगे दोस्तों, घात के ऊपर घात अगर होता है तो उसका क्या होता है, गुणा कर दिया जाता है। तो दो पे घाते कितना हो जाएगा, तीन गुणते दो बटा तीन हो जाएगा। तीन से तीन दोस्तों कट जाएगा तो कितना बचेगा, दो पे घाते दो बचेगा। और दोस्तों दो का स्क्वायर कितना होता है, चार होता है। चार इसका सही उत्तर हो जाएगा। तीसरा वाला इसका उत्तर मैच कर रहा है। दूसरा सवाल देखते हैं दोस्तों, पच्चीस पे घाते तीन बटा दो का मान हमें बताना है, कैसे निकालेंगे ध्यान समझिएगा। दोस्तों हम पच्चीस को कुछ इस तरह से भी लिख सकते हैं, पाँच का स्क्वायर लिख सकते हैं और घात में कितना दिया है, तीन बटा दो दिया है। अब दोस्तों क्या होता है, घात के ऊपर घात है तो इन दोनों का क्या हो जाएगा, गुणा हो जाएगा। तो दो गुणते तीन बटा दो हो जाएगा, तो दो से दो कैंसिल हो जाएगा, कितना बचेगा, पाँच पे घाते तीन बचेगा। और दोस्तों पाँच पे घाते तीन का मान कितना होता है, एक सौ पच्चीस होता है। तो एक सौ पच्चीस इसका सही उत्तर हो जाएगा। तीसरा वाला इसका उत्तर मैच कर रहा है। तीसरा प्रश्न है दोस्तों, सत्ताईस पे घाते माइनस दो बटा तीन का मान बताना है, कैसे हल करेंगे दोस्तों, ध्यान समझिएगा। दोस्तों हम जानते हैं सत्ताईस को क्या लिख सकते हैं, सत्ताईस को तीन पे घाते तीन लिख सकते हैं और ऊपर कितना दिया है, माइनस दो बटा तीन दिया है। अब दोस्तों घात के ऊपर घात है तो इन दोनों का गुणा हो जाएगा, तो कितना बचेगा, तीन पे घाते तीन गुणते माइनस दो बटा तीन बचेगा। तीन से तीन कट जाएगा तो कितना बचेगा दोस्तों, तीन पे घाते माइनस दो बचेगा। अब दोस्तों इस माइनस दो को अगर हम हर में ले आएंगे तो ये प्लस में हो जाएगा, एक बटा तीन का स्क्वायर हो जाएगा। और दोस्तों एक बटा तीन का स्क्वायर का मान कितना होता है, एक बटा नौ होता है। तो दोस्तों एक बटा नौ इसका सही उत्तर हो जाएगा। तीसरा वाला इसका उत्तर मैच कर रहा है। चौथा सवाल है दोस्तों, एक हज़ार के पावर माइनस एक बटा तीन लिखा है, इसका मान बताना है, कैसे करेंगे दोस्तों, ध्यान समझिएगा। एक हज़ार को दोस्तों हम लिख सकते हैं दस पे घाते तीन लिख सकते हैं और पावर कितना दिया है, माइनस एक बटा तीन दिया है। अब दोस्तों घात के ऊपर घात है तो इन दोनों का क्या हो जाएगा, गुणा हो जाएगा। जब दोस्तों गुणा करेंगे तो तीन से तीन कैंसिल हो जाएगा, कितना बचेगा, दस पे घाते माइनस एक बचेगा। अब दोस्तों इसको अगर हम हर में ले जाएंगे तो ये प्लस में हो जाएगा, तो कितना मान हो जाएगा, एक बटा दस हो जाएगा। तो दोस्तों एक बटा दस इसका सही उत्तर हो जाएगा। ऑप्शन सी जो है इसका मैच कर रहा है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।